अगर तुम sandeep maheshwari को देखते हो तो तुम्हें एक चीज़ पता होगी कि अक्सर वो अपने जो सेशंस में बार बार एक चीज़ पे जोर देते हैं, वो होती है
आसान है।
तो आज इसी चीज़ के ऊपर बात करने वाले हैं हम कुछ लॉजिकल ग्राउंड्स पे, कुछ इंटेलेक्चुअल ग्राउंड्स पे, जिससे ये सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी कि क्या वो सिर्फ बोलने बोलने के लिए बोलते हैं या फिर उनकी बात एकदम हंड्रेड परसेंट राइट है। कोई भी चीज़ है ना खुद से खुद नहीं बोलती ये ना तुम मेरे को कर रहे हो तो मैं ना आसान हूँ या फिर मैं ना मैं hard हूँ। कोई चीज़ नहीं बोलेगी ना सामने से। हमारा दिमाग अपनी अपनी मान्यताओं के हिसाब से, अपने अपने लॉजिक के हिसाब से, अपने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से चीज़ों को आसान या फिर hard मान लेता है। वो चीज़ हमारे ऊपर होती है कि हम सामने वाली चीज़ को कितना कठिन मान रहे हैं या फिर कितना आसान मान रहे हैं। वो हमारे बिलीफ्स पे मैटर करता है, ना कि उस चीज़ के ऊपर मैटर करता है कि वो चीज़ किस टाइप की है। आज अगर एक चीज़ मेरे लिए आसान होगी तो वही चीज़ हो सकती है दू-, दूसरे के लिए होगी मुश्किल। कोई ऐसी भी चीज़ हो सकती है जो तुम्हारे लिए हो आसान पर मेरे लिए वो हो मुश्किल, क्योंकि यहाँ पे चीज़ का फॉल्ट नहीं होता, यहाँ पे उस इंसान की मान्यता, उसके मतलब बिलीफ में कुछ ना कुछ कमी आ जाती है। मैं तुम्हें एक कहानी से एक्सप्लेन करता हूँ। देखो, एक बार हुआ ऐसा था ना कि एक बार एक किसी बंदे को बीमारी हो गई थी, पर डॉक्टर को ये पता था कि जो वो दवाई है वो अब काम करना बंद कर चुकी है उस पर्टिकुलर बीमारी के लिए। पर यह बात पेशेंट को नहीं बताई गई थी, उसको यही कहा गया था कि तू ये दवाई ले ले और तू इससे सही हो जाएगा। उसने ली और कुछ ही हफ्तों में, कुछ ही महीनों में वो ठीक भी हो गया, जबकि वो दवाई किसी काम की थी भी नहीं, वो दवाई अपना असर देना छोड़ चुकी थी। इसका क्या एग्जाम्पल हुआ, इसका क्या मतलब हुआ कि उस दवाई ने उसकी जान नहीं बचाई थी, बल्कि उसकी मान्यता ने, उसके बिलीफ ने उसकी जान बचाई थी कि मैं इस दवाई खा के सही हो जाऊंगा, मैं को, मेरे को कुछ नहीं होने वाला है। तो उसने अपने दिमाग में मान लिया ना कि आसान है, वो अपनी life एकदम आसानी से जीने लगा। पर उसने एक दिन अखबार में या फिर कहीं इंटरनेट से रिसर्च कर करके पता लग गया उसको कि जो वो दवाई थी वो तो अब काम ही नहीं करती है। तो फिर वो वापस उसको वो हो गई बीमारी और अब की बार उसकी जान चली गई, बस एक चीज़ पढ़ लेने से कि अब ये दवाई काम नहीं करती है। तो यहाँ पे ये हो जाता है सिद्ध कि हमारे बिलीफ्स, हमारी मान्यताएं, हमारे जो हम जो मानते हैं ना, वो हमारी life के ऊपर इतना इम्पैक्ट छोड़ते हैं कि हम सोचते हैं इतना फ़र्क नहीं पड़ता जो हम मानते हैं उससे क्या फ़र्क पड़ता है, पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। जो तुम मान रहे हो ना वो, वो तुम्हारे पूरे मूड को, तुम्हारे पूरे माइंडसेट को, तुम्हारी पूरी यहाँ तक कि फिजिकल हेल्थ को भी चेंज कर देता है। तुम्हारे मानने में और ना मानने में बहुत सारी ताकत है। अगर तुमने as a man think by James Allen अगर बुक पढ़ी है तो ये पूरी की पूरी बुक ही उस चीज़ के ऊपर ही है कि तुम्हारे थॉट्स जो होते हैं, तुम्हारा जो माइंडसेट होता है, तुम्हारे जो बिलीफ्स होते हैं, वही तुम्हारी life को शेप करते हैं। जैसे तुम्हारे थॉट्स होंगे वैसे तुम पूरे पूरे आदमी बनते जाते हो। यही मतलब गीता में कहा गया है। यही अगर तुमने बुद्ध के बारे में तुमने पढ़ा होगा तो वहाँ पे उन्होंने भी यही चीज़ कही है, जो भी तुम्हारे थॉट्स होंगे उसी चीज़ के हिसाब से चीज़ बननी स्टार्ट हो जाएगी। इसका मतलब sandeep maheshwari जो कहते हैं ना आसान है आसान है, इसका मतलब ये नहीं होता कि वो सामने वाली चीज़ आसान है। इसका मतलब ये होता है कि अगर तुम मान लो कि सामने वाली चीज़ आसान है तो वो चीज़ तुम्हारे लिए आसान फील होने लग जाती है, क्योंकि जाहिर सी बात है सामने वाली चीज़ तो खुद नहीं बोलेगी ना।
भाई मैं बहुत मुश्किल हूँ, भाई मैं बहुत आसान हूँ, तो तू मेरे को मत कर, तेरे को तो ना बहुत मुश्किल होने वाली है।
तुम एक छोटे बच्चे होते और तुम्हें कोई ये चीज़ नहीं बताता कि चीज़ें मुश्किल भी होती है, तुम्हें बस बचपन से यही कह दिया जाता कि चीज़ें तो बस आसान ही होती है, हर चीज़ तुम कर सकते हो और तुम्हें कोई भी चीज़ करने से पहले सौ बार सोचना नहीं पड़ता। हो सकता है कि वो चीज़ तुमसे होती है या फिर नहीं होती, बट तुम्हें वो चीज़ हमेशा आसान ही लगेगी, भले ही तुम फेल हो या भले ही तुम पास हो जाओ, क्योंकि तुम्हारे दिमाग में कभी ये इन्फॉर्मेशन गई ही नहीं है कि वो चीज़ मुश्किल थी। ये बिल्कुल उसी चीज़ की तरह है जैसे तुम एक पौधे को जैसा मतलब पानी दोगे, जिस अमाउंट का मतलब पानी दोगे, उसी हिसाब से वो पौधा के ऊपर होगा कि वो आगे जाएगा या फिर वो मर जाएगा। जो हम एक होता है ना बच्चा, वो भी उस वक्त क्या होता है, पौधा होता है। उस वक्त उसके दिमाग में कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, तो पानी रूपी जो थॉट्स होते हैं ना, वो हम ही उसके दिमाग में डालते हैं। जो उसके आसपास वाला जो एनवायरनमेंट होता है, आसपास वाले जो लोग होते हैं, वही उसके दिमाग में डालते हैं चीज़ें। जो काम काम की इन्फॉर्मेशन है वो देते हुए मैं उसको बता दूँ कि हर चीज़ तेरे लिए आसान है, तो वो अपनी लाइफ में बहुत आगे जाता जाएगा। देखो, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि हर केस में ऐसा होता है, 99% केसेस में यही होता है कि हमारे माइंड से चीज़ें बन जाती है। कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं कि अब तुम मान लो कि मेरे को एक मतलब बिल्डिंग उखाड़ के यहाँ से वहाँ फेंकनी है, मेरे को एक मतलब हाथी से फाइट करनी है, तो वो चीज़ें तो तुम्हें पता है कि वो चीज़ें थोड़ी सी इम्पॉसिबल हो जाती है। तुम्हें ये चीज़ें थोड़ी करनी है, तुम्हें तुम्हारे क्या क्या होती है ज़िंदगी की प्रॉब्लम, तुम्हें तुम्हारे एग्ज़ाम क्रैक करने हैं, तुम्हें एक लड़की को अप्रोच करना है, वो तुम देख लो, तुम्हारे तमन्ना पता नहीं क्या क्या है, तुम्हें कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही, ज़िंदगी में कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही, मैं करूँ नहीं करूँ, क्या मैं चीज़ कर सकता हूँ। तो ये ज़िंदगी भी जितनी भी होती है ना लाइफ प्रॉब्लम्स, ये इसका जवाब बाहर नहीं होता है, इसका जवाब हमारे दिमाग के अंदर ही होता है। पर हम इसका जवाब बाहर ढूंढ रहे होते हैं, किसी और चीज़ों में ढूंढ रहे होते हैं, पर जबकि ये इसका जवाब हमारे बिलीफ्स में, हमारे माइंडसेट में छुपा होता है। जैसे sandeep maheshwari सर कहते हैं आसान है, तो everything is easy, everything is not so hard, if you think you can do it then it will be very easy for you. और अगर ऐसा हो भी जाता है कभी आके कि हाथी से तुम्हें लड़ना पड़ ही जाए खुद के सर्वाइवल के लिए, तो एक दिन तुम वो भी कर सकते हो। पर वही बात ना, तुम्हारे पास कोई चॉइस नहीं होनी चाहिए कि मैं मेरे को क्यों लड़ना है हाथी से, अभी मेरे पास चॉइस है, मैं क्यों लड़ूँ फालतू, क्या मेरे में दिमाग थोड़ी ख़राब है। पर जिस दिन चॉइस नहीं होएगी, मेरे को मेरी जान बचानी होगी, उस दिन अगर मैं एक समझदार आदमी होऊंगा तो मैं कुछ ना कुछ तो कुछ ना कुछ तो प्लान बनाना ही पड़ेगा, क्योंकि ऐसे ही बैठे बैठे जान थोड़ी गंवा देनी है। उन उन लोगों से जाके पूछो जिनके पास कुछ चॉइसेस है ही नहीं और उनको वो चीज़ें करनी ही पड़ रही है, तभी जाके आज वो ज़िंदगी में सक्सेसफुल है, क्योंकि उनके लिए ये मैटर नहीं करता आसान है या मुश्किल है, क्योंकि उनको ये पहले से ही पता है कि चीज़ों को मीनिंग हम देते हैं, आसान चीज़ों को भी हम बनाते हैं, इसीलिए उनके लिए सब कुछ आसान है, क्योंकि उनके माइंडसेट में ये है कि आसान है। तो I hope तुम्हें आया होगा समझ में। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहो, व्यस्त रहो, ऐसे देखते रहो। और इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस आते हैं, psychology, philosophy, self help, motivation, discipline, कुछ तुम्हारी लाइफ के प्रॉब्लम्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर। बाकी जो वीडियोस है उनको भी चेक करो जाके, कुछ कमेंट्स में लिख देना। बाय।